महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं, आप प्रचुर्ता और गर्म जोशी में सम्रिधर रूप से पनपेंगे। आपका स्वर्गिय दूत आनंद और जीवन तता को गहराई तक ले जाएगा। आपका पवित्र दूत आपको सलाह दे रहा है कि इस जगण्य व्यक्ती ने आप में रुची ली है। बहुत जल्द आप उनकी आराधना से मोहित हो जाएंगे। वे आपके सबसे यादगार अनुभव में आपके आगे जुक गए हैं और तब से वे आपके बारे में सोच रहे हैं। आप दोनों एक दूसरे से एक ही स्थान पर मिले और वहां उन्होंने आपको दिलचस प्रूप से देखा और आपसे प्यार हो गया। वे वास्तव में आपको पसंद करते थे और समय के अंध तक आपके साथ रहना चाहते थे। उन्होंने पहले आपके साथ जुडाव महसूस किया था और आपके साथ सौदा करने के लिए उत्सुक थे। उन्हें आपकी रक्षा करने और प्रत्येक स्थिती में पास खड़े रहने की आवशक्ता है, वे वास्तव में आपको अपने पूरे अस्तित्व से सम्मान देंगे। आपकी बात आपको संकेत दे रही है कि वे आपके लिए उनकी विनम्रता को स्वीकार करें। वे पूर्ण व्यक्ति हैं जिन्हें पवित्र दूत ने आपके लिए चुना है, आप दोनों एक साथ रहने के लिए बाध्या हैं। आज का संदेश, अपने कदमों में एक वसंत के साथ इस नए अध्याय में कदम रखें। आगे बहुत सारी रोमान चक चीजे हैं जो आपके लिए इस महीने तक पहुँचने के लिए तयार हैं। क्या आपका विकास, प्रकट होना और पूर्ण शान्ती महसूस करना है, क्या आप तयार हैं। अगर आपको इसकी आवश्यकता है तो हाँ, टाइप करें। लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। दिन की पुष्टी, मैं अपने जीवन में प्रचुर्ता का पात्र हूँ, मैं एक सम्रिधा जीवन के युग्य हूँ, पैसा अच्छा है, मुझे पैसे से प्यार है। जितना अधिक मैं देता हूँ, उतना अधिक मैं प्राप्त करता हूँ, उतना ही अधिक देता हूँ, पैसा एक मुक्त प्रवावाली उर्जा है, जो मेरे जीवन में आती रहती है, मैं खुशी और आसानी से पैसा कमाता हूँ. इस विडियो को लाइक करके ये दावा करें महादेव जी आज आज आपसे कह रहे हैं ब्रहमान्द आपके जीवन में एक सफलता प्रकट करने वाला है जो मौलिक रूप से सब कुछ बहतर के लिए बदल देगा क्या आप तयार हैं? यदि आप तयार हैं तो येस टाइप करें महादेव जी आज आज आपसे कह रहे हैं फरवरी एक अदभूत महीना होने जा रहा है जो उपचार उर्जा, आशीरवाद, स्पष्टता, खुशी, त्यार की प्रचुर्ता, प्रकाश, अच्छा स्वास्थय और अच्छे वाइब्स ला रहा है आपके लिए एक नया द्वार खुलने वाला है वर्तमान में आप जिन चुनोतियों का सामना कर रहे हैं उनका अंत होने वाला है आपको अचानक से अवसरों और आशीरवादों की जड़ी लगने वाली है जो आपके लिए रास्ता साफ कर देगा धैर्या रखें, अपने समय पर भरोसा रखें, ये होने वाला है अगर आपको इसकी आवश्यक्ता है तो हाँ, टाइप करें ब्रमान्द आज आपसे कह रहा है जीवन केवल उतना ही अच्छा होगा जितना आप इसे अनुमती देंगे उस सकारात्मक उपचार उर्जा को लाने में सक्षम होने के लिए स्वयम का सर्वश्रेष्ट संसकरन बने खुशी, शान्ती, त्रिप्ती और एकता है कि हमें कैसे जीना चाहिए एक बहतर दुनिया की शुरुआत खुद से होती है और हम दूसरों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं यदि आप तैयार हैं तो हाँ, टाइप करें, महादेव जी आज आपसे कह रही है जैसे ही ब्रमांद एक बड़े बदलाव से गुजरेगा, यह एक ऐसी स्थिती में आ जाएगा जो असाधारन परिवर्तन लाएगा पीछे मुड कर देखने के बजाए आगे देखने पर ध्यान दे, परिवर्तन पहली बार में दराने वाले लग सकते हैं लेकिन उन लोगों के लिए सही दिशा में एक धक का साबित होंगे जो उन्हें स्वीकार करना चुनते हैं दावा करने के लिए आमीन टाइप करें प्रार्थना जब आप नहीं जानते कि क्या करना है मेरे बाद दोहराएं प्रियस्वर्गिय प्रभु मैं परिस्थितियों और निर्णियों का सामना करता हूँ ये जटिल और घना है मैं ब्रमित और खोया हुआ महसूस करता हूँ क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? क्या आप मुझे प्रकाश दिखा सकते हैं? सबसे पहले, हे भगवान, मेरे दिल को शांत करो मुझे बताओ कि मेरी शांती अकेले तुम पर निर्भर करती है चाहे कुछ भी हो जाए मेरे जीवन के केंद्र में तुम्हारे साथ मैं खड़ा रहूंगा मैं जीवित रहूंगा आपकी आत्मा मुझे संतुलित रखे प्रभू, मुझे अपनी इच्छा दिखाए मेरे दिमाग और दिल को खुला रहने दे जो सत्या और जीवन की सेवा करता है जो सही है, उसे करने के लिए मुझे साहस दो मुझे अपना वच्चन दिखाओ इसे मेरे हरिदय में प्रकट करो ही प्रभू, और मेरे विश्वास को मजबूत करो क्योंकि जब मैं तुम्हारे पास जाता हूँ और तुम मुझे अपनी इच्छा दिखाते हो तो आशीश निश्चित है यह आसान नहीं हो सकता इसमें समय लग सकता है परंतु मैं महादेव जी पर स्थिर रहता हूँ दावा करने के लिए आमीन टाइप करें दिन की पुष्टी मुझे भरोसा है कि मैं अपनी शनकाओं को दूर कर रहा हूँ और अपने विश्वास पर कायम हूँ मुझे भरोसा है कि मैं महान निर्नए ले रहा हूँ जो मुझे प्रचुर्ता और आशीरवाद के मार्ग पर रखता है मुझे भरोसा है कि मेरा फलदाई भविश्य सामने आएगा क्योंकि मेरी सभी जरूरते वर्तमान में पूरी हो रही है मुझे भरोसा है कि मैं कौन बन रहा हूं क्योंकि मैं खुद को रोज बहतर बनाने की चुनोती देता हूं मुझे भरोसा है कि मैं लगातार बढ़ रहा हूं, विक्सित हो रहा हूं और वपा रहा हूं जो मुझे फलता फूलता है मैं इस बारे में सपश्ट हूँ कि मुझे क्या चाहिए और इसके लिए क्या करना चाहिए इसकी पुष्टी करने के लिए हाँ टाइप करें महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं जब आपका रास्ता अनिश्चित लगता है तो ये पूछने के लिए परियाप साहसी बने कि आपको अपनी खुशी से क्या रोकता है एक संदिग्ध मन को शांत करने से दिव्य मार्गदर्शन सुनने के लिए आवश्यक फोकस का स्वागत होगा जितना अधिक आप ट्यून करते हैं ये पहचानना उतना ही आसान होता है कि आप जो जीवन चाहते हैं उसे बनाने की आपकी क्षमता क्या है कभी कभी आप कैसा महसूस करते हैं आप क्या चाहते हैं और आपको आगे बढ़ने के लिए क्या चाहिए स्पष्टता एक शक्तिशाली कमपास है इस वीडियो को लाइक करके ये दावा करें महादेव जी कहते हैं आपको कोई शांदार खबर मिलने वाली है ब्रहमान डभी आपकी स्थिती बदल रहा है आप आशीरवाद और प्रचुर्ता के मौसम में आ रहे हैं चीजे रोमान चक हो रही हैं यदि आप महादेव जी में विश्वास करते हैं तो हाँ टाइप करें महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं आप जो चाहते हैं वो पहले से ही आपका है ये पहले से ही हो चुका है इसके लिए अपना आशीरवाद गिनना शुरू करें इसके लिए धन्यवाद कहना शुरू करें, इसका जश्न मनाना शुरू करें दावा करने के लिए 111 टाइप करें महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं आप असाधारन वृद्धी और विकास की अवधी में प्रवेश कर रहे हैं आपके जीवन में एक बड़ा कदम आगे बढ़ने वाला है द्रमांट के पास अभी आपके लिए तयार किया गया एक दरजी आशीरवाद है इसे अपने जीवन में प्राप्त करने के लिए सुपर तयार हो जाए अगर आपको इसकी आवश्यक्ता है तो हाँ, टाइप करें महादेव जी कहते हैं इस वर्ष के समाप्त होने से पहले आपको अपने जीवन के हर क्षेत्र में इतनी सफलता मिलने वाली है आप देखेंगे कि चीजे आपकी करतना से बहतर हो रही है जो आपके लिए सबसे अच्छा है वो आ रहा है इस वीडियो को लाइक करके ये दावा करें सुरक्षा के महादेव जी के कवच के लिए एक प्रार्थना मेरे बाद दोहराएं प्रिया प्रभू, एक ऐसी दुनिया में जो खत्रे और अनिश्चित्ता से भरी है जो आपके विरुद्ध मेरी धाल, चारों ओर की तबाही से अपनी आँखें हटाने में मेरी मदद कर और तेरी ओर देख, जिस पर मैं भरोसा करता हूँ इसके बजाए, मैं तेरे उपर रखूंगा आपकी आज्या के अनुसार कवच, हर दिन मेरा जीवन मैं आपके वच्चन पर अडेग रहूंगा और आपके पराक्रमी नाम में अपने शत्रूओं का सामना करूंगा रात को मैं आपके पंखों की आड में चैन से सोंगा, हम आपकी शरण में रहें और आपकी शक्तिशाली जाया में आराम करें दावा करने के लिए आमीन टाइप करें महादेव आप सब का भला करें इसे आगे देखें, इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपके जीवन में बहुत आयत को प्रकट करने में मदद करेगा कृप्या इसे अंदेखा न करें